ध्वस्त की गई एरा ग्रुप की अवैध इमारतों का मलबे को हटाया जाएगा। इसी सिलसिले में आज एक्सप्लोसिव एक्सपर्ट शरद सरवटे के नेतृत्व में माइनिंग इंजीनियर्स की टीम ने मौके पर जाकर हालात का जायजा लिया। ईटीवी से बातचीत में शरद सरवटे ने कहा कि सबसे पहले ध्वस्त की गई इमारत के मलबे में विस्फोट होने की आशंका है, लिहाजा इसका मलबा हटाने के दौरान काफी सावधानी बरतनी होगी। इसको लेकर सरवटे कल जेडीए अधिकारियों के साथ बैठक करेंगे और मलबे को हटाने की टेंडर प्रक्रिया शुरू की जाएगी।
अमानीशाह नाले में एरा ग्रुप की अवैध इमारतों को गिराने के बाद अब इसके मलबे को हटाया जाएगा और इसके लिए एक्सप्लोजिव एक्सपर्ट शरद सरवटे आज जयपुर पहुंचे और उन्होंने इस जगह का दौरा किया है। सरवटे साहब, क्या देखा है अब और अब किस तरह से इस मलबे को हटाने की कार्रवाई शुरू की जाएगी?
कि कोर्ट ने दिए आदेशों के अनुसार पहले इसको गिराया जाए, उसके बाद इसको ग्राउंड लेवल किया जाए, उसके बाद इसको चौड़ा करके नाले का पानी का बहाव जो है उसको व्यवस्थित किया जाए। तो इस पार्ट को करने में पहला चरण तो बिल्डिंग गिराने का था जो हम कर चुके हैं। दूसरा चरण अब होगा कि टेंडरिंग करके हम जो कॉन्ट्रैक्ट्स आएंगे उसके थ्रू ये इसको पूरा हटाएंगे, इसका लोहा निकाला जाएगा और इसका मलबा है उसका व्यवस्थापन किया जाएगा। फिर जेडीए अधिकारियों के साथ जो सोमवार को चर्चा होनी है उसके ऊपर इनके कुछ बिंदु है उसके ऊपर चर्चा होकर फिर इसका कुछ फाइनल रिजल्ट निकलेगा। इसमें जो मैं देख रहा हूँ अभी जो इंस्पेक्शन किया तीनों बिल्डिंगों का, तो उसको निकालने में जो दो बिल्डिंग बाद में गिराई गई थी वो तो सुरक्षित है क्योंकि उसमें कोई एक्सप्लोजिव का चार्ज वगैरह नहीं है। और जो पहली वाली बिल्डिंग गिराते टाइम में कुछ उसमें एक्सप्लोजिव रह गया था, लेकिन नॉर्मल कोर्स में जो हमारा अनुभव कहता है इसमें एक्सप्लोजिव के पार्ट में किताबों में और ऐसा कोई रेफरेंस रिसर्च में भी नहीं आया है कि कितने समय में ये जो जिंदा कारतूस होते हैं वो कब तक नलीफाई हो जाते हैं। लेकिन नॉर्मली पंद्रह दिन महीने भर के अंदर अंदर इसकी जो क्षमता होती है वो करीब करीब ख़त्म हो जाती है, ऐसा एक आ, मानना है। लेकिन ये भी ज़रूरी नहीं कि उसको कोई एक्सपेरिमेंटल स्टेज पे प्रूव किया गया हो, इसलिए हमको तो सावधानी वही लेनी पड़ेगी ये मानते हुए कि आज भी उसमें जो है वो अपने तरीके से है, तो फिर उनको डील कैसे करना है तो वो प्रक्रिया में ही होगा।
तो ये थे एक्सप्लोजिव एक्सपर्ट शरद सरवटे, जिनका कहना है कि काफ़ी वक्त तो लगेगा, लेकिन इसके बाद में नाले को वो उसी हालात में जो है वापस लाने में कामयाबी मिलेगी जिस हालात में पहले अमानीशाह नाला यहाँ पर हुआ करता था। कैमरा पर्सन लव कुमार चौधरी के साथ babulal dhayal, ईटीवी न्यूज़, जयपुर।